कि गुट आफ्ट नोई स्ट्रेंड्स कि सिवाले एजुकेशन क्लाशेज में एक बाद फिर्स से आपका स्वागत है मैं सुनिल शर्मा अपने टोपिक के साथ और आज नया जो इंसेक्ट है अपना वो है पॉमेगरीनेट बटरफ्लाई टीक है तोपिक जो अपना है वो है पॉमेगरीनेट बटरफ्लाई तथे अपन ही और आगे अगया है क recib अ जतो आज बटरफ्लाई पढ़ रहे है यह बटरफ्लाई दूए के लिए वह सारे प्लांड bran रहती है अपन पढ रहें जो हैं यहां समीर kicking और यह वह आप THE के लिए के बटरफला pressures के लिए अदर तो अपनगी पढ़ कि ने बटर फिलाइद के लिए ऐना से कलास्ट में कि वाद अंगरते हैं्ट्राइश में सबसे पहले क्या लेते हैं तो क्लास्ट Kr push इमें सबसे नहीं करते हैं इसमें 200 अध्या तुअ ठीक है सबसे पन लेते हैं अपन फाइनल अपना जो फाइलम है वो फाइलम लेते हैं तो फाइलम आता है इसके नर आर्थो पोड़ा पाइलम ठीक है तो फाइलम आ या आर्थो पोड़ा अ चैले रहे वाद सथ है तो क्लास वह तो अशुन से क्लास के हैं इते चाहरे के सारे तो इंशेक यह शा़िए इसके दर हैं इंशेक नदर कि तो ऑ सबसёрए इनदर के लेपीडो टेरा और प्रबाद करते हैं तो यह आती है लाइक निदी लाइक के निदी इसकी फैमेली होती है फिर अब बात करते हैं इसके नतर नेम जोलोगिकल नेम की ऑर्गनिजम के नेम की क्या है यह नहीं मैंता तो आता है इसका डोरिक्स है डूटो रिक्स या इसखक्षाद क्या बोल सकते हैं इसको इसको अपनबो पहुल सकते हैं विरे कोला विले कोला और इस पिसीज जो आती है इसकी वो आती है आईसो क्रेटस आईसो क्रेटस तो नाम क्या हो गया इसका नाम हो गया डियोडोरिक्स आईसो क्रेटस इसका गयां इसकी सब्सक्रेटस आम और इसके इसका को सब्सक्राइब साथ ग्सक्राइब बात करते हैं इसके दर चैरेक्टर के अब सब्सक्राइब करते हैं इसमें कैरेक्टर कैसा होता है एडल्ट कैसा होता है इनकी पहुंचा चाहिए तो देखो अबन एडल्ट फ्लाई है एडल्ट फ्लाई का डागर हम बनाते हैं इसके दर एडल्ट फ्लाई जो होती है यह एडल्ट फ्लाई इस तरीके से और कलर जो होता है इसके इंदर कलर अलग अलग होता है फीमेल और मेल में दोनों में अलग कलर पाई जाता है तो पर बात करते हैं यह इसके इंदर विंच्स हैं शुक्ति है यह इसका एड़ोबन फोर्षिय और पोर्षों जो होता है वह बाकी बाकी दूब कर प्रप्लाई होती है उन्हें इसे बड़ा होता है यह पर आप का पूर्स्तर को गया यह अड़े बटर्प्लाई का पोर्शन होगा गोराफ फन सियन के हैं और अगर लारु बाहें लारवा कि बादयद कि बाद करते हैं तो यह गरक का फॉर्ष को तो कि इंहीं तो जी इसका गरनास को स्था आ है जो होता है सोटे फूर्षिद में क्या breeds ही होते हैं कि के यह ये फिरिजेंट होते हैं बोडी पर यह जो कि चलो आउपन बात करतें हैं इसके लगा टरस ए एक अडल्ट है अग्रेव लेटा इसमें अडाल्ट है अडाल्टि के अडल्ट का बात लेते हैं फ्राट बहुत है तो एडार्ट में पहले पन चचा कटें इसमें मेल की त्योंकि चैथर मेल । तीमेल जो है वह दिखने में अलग अलग होती है इसमें इनके जो कलर होते हैं वो बोडी कलर दोनों का अलग कलग होता है मेल का बोड़ी कलड होता है वो होता है ब्राइट ब्लू कलड का के मेल जो होता है इसका वो होता है ब्राइट ब्लू कलड है कि जबकि फीमेल की बात अब करते हैं तो फीमेल होती है इसके दर ब्राउन कलड की कि मेल जो होती है वह होती है इसमें ब्राउन कलर की कि अब अगर विंक्स की बात अब करते हैं इसके और विंक्स की बात अब करते हैं तो विंक्स जो है वो है 40-50 mm अब इसकी बातते हैं तो यह है 42-50 mm लेंद्ध के लिर चलु अब बात करें इसके इंदर लार्वा बात यह आपन कह सकते हैं इसके इसमें है गर्ब फूमकी है लार्वा के दो या इसका ग्रप के दो ग्रप जो होता है यह ग्रप जो है वो होता है बाद है वो डार्क ब्राउन करका हुता है कि दार्क ब्राउन का रखा होता है इसके बोडी जो है इस बोडी पर स्मॉल हैर प्रेजेंट होते हैं स्पोर्स बहुत सारे होते हैं स्पोर्स होते हैं स्पोर्स होते हैं स्पोर्स प्रेजेंट ऑन बोडी प्रेजेंट ऑन बोडी के लार्वा में लार्वा में एडल्ट में नहीं होते हैं एडल्ट में स्पोर्स नहीं होते हैं कि अब लार्वा फोम जो है इसके अंदर बोडी प सब्सक्राइए तो यह होग dai इस से चारेक्टरश और न क्क पॉंट लेते हैं आफंड है नेक्स एंपर्थिटोत या आपन का सब्सक्राइत कंए लोस एन अिप्टैंस को इस पॉइंट एपना डेमेज एन एंपोर्टेंस डेमेज एन इंपोर्टेंस की बाद लुगते हैं तो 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 था सुनना इसका यह लाई इसी इंशेक्ट है बहुत सा अपने बाद करते हैं यह इंशेक्ट जो बहुत है वो पॉलिफेगस इंसेक्ट होता है यह इंसेक्ट पॉलिफेगस इंसेक्ट होता है यह पॉलिफेगस का मतब अपन बता चुका हूं पहले अच्छा अपने इतने सारे जो इंसेक्ट पड़े हैं इतने सारे जो इंसेक्ट पड़े हैं उनमें से एक अपने मोनोफेगस भी पड़ है कि यह बहुत सारे जो फ्रूट से बहुत सारे जो प्लांट सें उस पे यह iaracide की रूप में रहता है तो such as apple, bear, citrus fruit, guava और or omega nut clear है तो यह insect जो होता है कुछ एरिया में, कुछ एरिया में तो यहाँ आपन जो पढ़ रहे हैं यह प트 में बटरफ्राइं के रूप में पढ़ने हैं मतलब इस बटरफ्राइ Works की बात हमकता है तो इसकी suspicious होती है वोomial कॉनसी है और दिए हो इसको का जाती है एक फूट में मूर दिन एक लारवा होते हैं 8 larva से ज्यादा larva एक fruit में मिल सकते हैं clear है, फिर अपन बात करते हैं इसके अंदर कि इनसे infected मतलब जब यह larva foam है यह larva foam इसके अंदर enter कर गई Enter करने के बाद जो fruit है, infected fruit जो है उसमें bacterial और fungal infection भी हो जाता है ठीक है fungal infection और bacterial infection भी present होता है और इसके कारण से क्या होगा कि इंफेक्टेट फूर्ट जो है वो गिर जाएंगे एंफेक्टेट फूर्ट सेड एंड फॉल स्मेल इमर्ज प्रॉट्स मतलब बहुत गंदी सी स्मेल जो है वह गंदी सी स्मेल से आने लग जाईगी देखा हो तुम वह ने अभी हाली में यह प्रमेक्रेंएते हैं तो बहुत सारे आये गरते थे मार्केट में तो देखा वह तो टुम हो ने वह जो वह ँपर सा लोगीरू कर से सब्द्धमर निरुए वर्ट होता है दो पहले से को हैं किसी तोफौ le प्रजेंट होता है यह इस उसके कारण से और सब्सक्राइब करेंट कि 490 पर्सेंट प्रशन डिमेज में तो यह तो यह पॉलिफेगस इंसेक्ट पॉलिफेगस एंसेक्ट पॉलिफेगस एंसेक्ट इस पिरे मन बाल केते हैं एट हामफुल एट पॉल एपल बेल शिट्रस प्रूट एंड इनको यह हम करता है इनको यह दिमेज करता है अब इस्टेच की बात पॉल्स प्रूट अब सबॉटेज करते हैं तो हाम कन् 550 ने बनाए कि यह वाले स्टेच अबने हो नियुकत का मिने पॉल थे सनद कर इंट हैं मिन और इस और जबेर फिंग स्टेजlvania कर बिल बन इससटेच के बात कि तो इस सम एरियाज इस इनिसें इंटैटैज इस इन इंफंट इंफेस्ट काहिसा रहता है मतलत थी जफितं पोमेगाम इनद करो वह महां प्रूट हो थी इंफेस्ट करता है बतलु स्यवस्टाइब के है इंफेक्शन वहाइब बाट बन कह सकते हैं तुकैं है इसका ज़र्वा उता है इसकी लार्वा जो ग्रेप कॉम होती है यह ग्रेप क्या करती है ग्रप कॉम इसके फ्लेश को और इसको खा जाता है लार्वा फीड ओन फ्लेश एन शीड ऑफ फ्रूट ठीक है फ्रूड के फ्रूट के फ्रूट को और सीड को फिड करता है यह को खा जाता है हम ने एक चीज़ यह पर बताई कि एक फ्रूट जो है इस एक फ्रूट में more than 8 लारवा प्रेजेंट होते हैं मोर देन एक लारवा प्रेजेंट है इन वन फ्रूट है कि एक में आठ ज्यादा होते हैं तो यह लग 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 पूरे फ्रूट को ही करम कर देते हैं तरह जाय है पिडाप बास करते हैं कि एक इंवेक्टिर्ध ट्रूट होंगे उनमें इंफेक्शन होता है किसका बैक्टीरियल और प्रेंग इंफेक्शन का झाए अग्टीरियल अग्टीयल और फंगल एउन एस जेशंगर और अजम्सक्ट इन इंफेक्टेड फ्रूट मैं बैक्टिरेयल और फंगल इंफेक्षिंड गारंटे यह तो ते हैं यह गिर जाते हैं इंफेक्टेड फूट सेड्ट इन पेक्टेड फूट सैड्ड अधि एंड एफ फाउल स्मेल एफ फाउल स्मेल इमर्ज फ्रॉंग देम एक गंदी सी स्मेल जो है वो एन इंफेक्टेट फूर जोंगे एंफेक्टेट फूर से आने लग जाती है स्मेल के टैमेंज इंप्रौ्टेंज हो गया अब आगे लेश्य। आगे स्व में जिस्यक्ट की भात कर हैं तो इसेक्ट के रूप में ठांट है कि ठीट के रूप यहां अपने बारे में ली पड़ा है किसके लिए पर रहे हैं लेग्रे ले लिए बार्फ्राइय के रूप मेपने आपने इसका लाइब साइकल है इसका वह भी आपने थे में पड़ा है मिल्द अपने को बेस मानकर बपने पड़ा है लाइब साइक्ल में पर पॉमेग्रेनिट के रूप में ही पड़ें पर-वेंगर वा इसकी लाइब साइकल के बारे Ip Cycle के बारे में आपन कहें, तो इसके जो adult होते हैं, adult जो होते हैं, यह adult develop होने के बाद में female egg laying करती है throughout the year. पूरे पूरे लगबग पूरे year जो है, वो egg laying करती है, egg laying करेगी कहा पर, तो on callex of flower और small fruits पर. है इनके द्वारा फिमेल एग लेंग करती है है वो चकेलेक्स पार एक सब्सक्रांटेंगें थूल रूवर्त अिध। वार्वल फोम में करवठ हो जाते हैं 7-10 डेस ते लिए लार्वा यह लारवा अब क्या करेंगे जाएंगे पूर को बोर करके उसके अंदर एंटर कर जाएंगे और क्या करेंगे फिर तो फ्रूट पूरा खूरा फूरा पिदे हाएक उची है जिसे क्या होगा की फूर में खराब हो जाएगा उसके नीचे गसर पर एक स्षाथ feed करता हुआ mature larva में convert हो जाता है ये larva feed करता हुआ mature larva में convert हो जाता है और in 18 to 47 days ये larva mature हो जाता है डवलप larva की form में आ जाता है जैसे ही larva mature होता है उसके बाद अब ये pupal stage में convert हो जाता है कहां पर तो within fruit या फिर fruit के stalk पर ये डवलप larva जो है ये pupa में convert हो जाता है पतब वहीं पर उसकी fruit के साथ में चिपक जाता है या fruit के अंदर ही pupal stage में आ जाता है ये pupa जो उती है ये pupa लगबग in 7 to 34 days 7 to 34 days में वापस एडल्ट में convert हो जाता है 7 to 34 days में वापस एडल्ट में convert हो जाता है और life cycle वापस साल हो जाता है और अपने ये कहें कि एक ये वन ये में ये में generation की बात हैं करें तो four generation in उन ये एक ये में इस की आसकती है तो क्योंकि अपने यह कहा कि यह जो एडल्ट है इसके एडल्ट पूराउउड दीर एक्टिवरत थे हैं कि इडल्स आरे तीवर एक्टिव Cambys थ्रॉब तृउवर ये excell国 ठीटिविए इश यह पूरे यह वह एक्ट से प्रच एइस में से अपनबर की बात करते हैं इसमें फिमील की बात करते हैं यह गाइग लेंग करेंग डिके डिके तिमेंग करेंग डिक अं मेंये touch प्लॉवर और स्मोल फूट्स एग लेंग और केलेक्स ऑफ फ्लॉवर केलेक्स ऑफ फ्लॉवर और स्मोल फ्रूट्स अब यह क्या होगे तो यह यहां पर एक्स जो हैं एक्स पीमेल के द्वारा लेकर दिये गए अब यह एक जो हैं इन्हें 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 तो एक्स हो गए और लार्वा फॉम जो है वो बहार आगई यह लारवा बहार आगा लारवा एक जो है एक हैक होके लारॉज़ बहार आगया इंडिई इंडिच्ट क्या हो गया असका सेंट टू टें डिज होगिया इंकि ले फिर पर भात करते हैं इस लारवा के मैचौरव वने, यह जो लार्वा है। अब यह क्या करेगा, feed on food flesh and seeds, लार्वा, feed on food flesh, food flesh and seeds, seeds पर और flesh दो है उसका, उस पर यह feed करेगा, फिर, मैचौर लारवा में convert हुझाएगा, तो सबस्क्राइब करठा हुआ यह मैं 8 so please 14 कम यह कूंत है इस टाइम हुगया यह इंस्ट अरू को में रहता है लार्वा मैचूर लार्वा से मैचूर लार्वा बनने में लगबग 18 to 14 days का time लगता है clear है फिर बर माज़रते हैं यह जो मैचूर लार्वा है यह मैचूर लार्वा आप क्या करेगा अब यह pupal stage में convert होगा कहां पर होगा तो within fruit और fruit stalk convert into pupa within fruit और fruit stalk या जाएगा प्यूपा स्टेज लार्वा लार्वा कनवर्ड इन्टू प्यूपा विदिन विदिन फ्रूट और फ्रूट स्टाल्ग यहां पर इसके साथ चपक कर यह लटक जाता है हैंगिंग आउट हो जाता है फिर यह यह फ्यूपा एडल्ट में करण में कितने देज में तो तो सेवन तू थर्टी फूर डेज़ सीधा आपन कह सकते हैं कि यह इसकी लाइफ साइकल हो गई उस लाइफ साइकल में अपने जनरेशन की बात किये अपने जनरेशन जो है एक एर में जनरेशन तो इसके इंदर जनरेशन आ जाएगी 4 generation in 1 year यह अपने लाइन लिख लिए यहां पर 4 generation in one year लाइन लिख सकते हैं पर 4 generation in one year of this insect यह लाइप साथ यह साल पूरे साल यह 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 एक लेंग करती है अब यह यह आपर अपन केवल और पड़े रहे हैं पर वाकी यह बटरफ्लाइग बाकि यह बटरफ्लाइग एपल पर बेर पर चित्रस कूट पर और वावापर इनप़ भी ऐक लेंग कर सकती है तो ये लारवा जो है उणके फूट को फील कर सकता है उनके खा सकता है और उनमें भी डिफेन टायप ओफ डीजीज आईंफेक्शन आकर कर सकता है इसके कारण से इनने के खारण करते हैं तो यह तो इन्सेक्ट क्या करेंगे लावर के कलेक्स पार्ट पर या फिर फूट बनने लग जाएंगे तो स्मूल फूर्स पर जाकर एग लेइंग करतें यह एक जो है यह एक 7 तू 10 डेज लार्व फोम में आजएंगे तेने मतालब इसको लारवा है यह लारवा है यह लारवा और सीड पर फीड करता हुआ रवल अगता है 18 तू 47 डेज इंचर अब यह जो मैं थो नारवा है और यह थे यह जो मेचव लार्वा है यह मेचव लार्वा अब या तो विधेन फूट या फिर फूट इस्टाल पर चिपकी हुए रहती है स्टेज सेज में इस स्टेज में अपने को सकते हैं और ईजी लिपन इसाय कर सकते हैं है जब अपने को अपने को अ डर सकते हैं तो ऐसे एक को तोड़े को खिते तो पुपा जो है वो 7-34 days में या पुपल स्टेज़ जो है वो 7-34 days की रहती है फिर उसके बाद में यह वापस है एडल्स में परिवेट हो जाता है और यह अपनी life cycle जो है वो 2 hour the year ऐसे ही चलती रहती है कि प्यादा अब बागते हैं इसके management की आपने चाहते हैं इसमें मैंनेजमेंट के पॉर्चन के मैंनेजमेंट में क्या रहा इसका management management में पहला अपन ले ले लेते हैं कि अनल जर्नल मेनेजमेंट कि जर्नल मैनेज्मेंट दूर मुषिमक्राइड कैसे हो सकता है तो जर्नल मेनेज्मेंट है यह जो फूरुटको दिमेश करेंöttको ऐलाएं कॢ़नों क्लास कर्यास कटम होंगां यह बहुत वट्सक्तर बाइज हाई हाई अब हाई की जिघए थुदग सा दो-चार वाद, पांच मिम्ट वाद में वाय का टाम हो गया, ठीक है, चलो, जनल, जनल मैनेजिमेंट की बाद अब करते हैं, तो जनल मैनेजिमेंट पोडी में क्या रहे गा इसला अगर particular fruit को cover कर सकें तो particular fruit को या फिर उस plant को cover कर दें केवल mature होने से पहले अपन ऐसे नहीं ही बोल सकते कि उसमें flowering हो रही है उस flowering से पहले अपन उसको cover कर दें तो फिर उसके इंदे तो flowering भी नहीं होगी, pollination भी नहीं होगा और fruit भी नहीं बनेंगे तो मैचूर होने चाहिए, फ्लावर आने के बाद में, स्मौल सीड आने के बाद फिर अपने को कवर कर दो, फिर अपने को मैचूर फूट तयार मिलेंगे, तो डेमेज केंड बी रिदूज बाइ कवरिंग डेफ फ्लूट बिफूर मैचूर, पहला मेनजिमेंट क्या हुगा, the damage can be reduced by the covering of plants before fruit maturation fruit maturation okay fruit maturation जे पहले अपन इसको cover कर देंगे तो अपन क्या कर सकते हैं covering कर सकते हैं clear है चलो next अपन बात करते हैं यह जो पार्ट है मतलब जो infected पार्ट है उन infected पार्ट को अपन क्लेक्ट करेंगे इन्सक्टे जो फूट है उनको इनको लेंगे और उनको लेक्ट करणे करें क्लेक्ट अंडिसक्ट अब एंट्रोव शोट्ट किसे जर्ड सेकंड की बाद हम बनादेंट है तो ही आता है है कैमिकल मेंजमेंट किसा है條 इतंव किमिकल मेंजमेंट किया बनाए कोब करते हैं तो केमिकल मेंजमेंट